22 जनवरी को लेके पूरा का पूरा भारत राममय हो चुका है। ऐसे में जब रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी तो पूरे देश में उत्साह का माहौल होगा, सभी के सभी दीपोत्सव मनाएंगे। ऐसे में हम मौजूद हैं भोपाल के एक ऐसे शख्सियत के पास जिनके पास पूरी की पूरी रामायण डाक टिकटों के रूप में मौजूद है। आप देख सकते हैं कि ये जो डाक टिकटें हैं इसमें पूरी की पूरी रामायण दर्शाई गई है, चाहे वो सीता स्वयंवर की बात हो या फिर जब हमारे राम जी चौदह वर्ष के लिए अयोध्या छोड़ वनवास पे गए थे, या जब वो वनवास पूरा करके अयोध्या वापस आए थे और अयोध्या में दीपावली मनाई गई थी। तो आखिर हम चलते हैं और उन्हीं शख्सियत से बात करते हैं और जानते हैं कि आखिर इन डाक टिकटों के पीछे का रहस्य क्या है, ये डाक टिकटें इनके पास कितने वक्त से हैं और आखिर आगे इनका क्या होगा। क्या नाम है आपका?
अरुण कुमार सक्सेना, बेरसिया रोड, ब्रज विहार कॉलोनी में निवासरत हूँ।
आ, ये डाक टिकटें आपके पास कितने वक्त से मौजूद हैं?
ये मैं संग डाक टिकटों का संग्रह भी करता हूँ, उसी के क्रम में ये जो डाक टिकट मेरे संग्रह में जुड़ते गए।
अच्छा, इन डाक टिकटों की अगर हम बात करें तो ये पूरी की पूरी रामायण इसमें दर्शाई गई है। ये आपने एक बार में इकट्ठा की है या कितना वक्त लगा आपको इसे इकट्ठा करने में?
मैडम, ये बहुत ही मेहनत का काम है डाक टिकटों को इकट्ठा करना। उसी क्रम में मैंने कम से कम दो साल में इकट्ठे कर पाया ये डाक टिकट। वो आसानी से जो है प्राप्त होते नहीं हैं, इसलिए कि चलन में भी नहीं है, पोस्ट ऑफिसों में भी आज ये चीज़ें मिलती नहीं हैं। तो काफ़ी मेहनत के साथ मैंने दो साल पूरा लगा मुझे।
अच्छा, 22 जनवरी को पूरा का पूरा जो देश है वो राम भक्ति में डूबा रहेगा। आपका क्या प्लान है राम बाईस तारीख को लेके?
मेरा ये है कि मेरे सामने जो है rammandir का एक भव्य स्वरूप देखने को मिल रहा है और मेरी बस यही उपेक्षा है कि मैं ये डाक टिकटों का संग्रह का एक सेट और उस दिनांक का मेरे पास नोट है बाईस एक चौबीस का, उसको फ्रेमिंग करवा के मैं चंपत राय जी को भेंट करने का मेरा मन में एक ऐसा है कि मैं भविष्य में जाके उसको उनको भेंट करूं, जो उनके संग्रहालय में वहाँ आगंतुकों को देखने को उपलब्ध रहे।
अच्छा, ये डाक टिकटें आपके पास सिर्फ रामायण की ही डाक टिकटें हैं या आपके पास और भी किन्हीं विषयों पर डाक टिकटें हैं?
हाँ, मेरे पास तो क्या है, खिलाड़ियों पे है और भारत की बावड़ियाँ हैं, भारत के पंखे हैं हाथ के, और इसके बाद जो है नारी शक्ति पे है, और इसके बाद फैशन शो पे है, और महापुरुषों पे डाक टिकट है, केदारनाथ, बद्रीनाथ और आपके हरिद्वार का गायत्री शक्तिपीठ पे डाक टिकट हैं। ऐसे अन्य कई प्रकार के मेरे पास पाँच सौ डाक टिकटों का संग्रह है मेरे पास आज।
और अच्छा, आगे आपको कभी मौका मिलेगा जब अगर अच्छी कीमत कभी मिली तो ये जो पूरी रामायण है इसे आप क्या बेचना चाहेंगे या कभी आप बेचेंगे नहीं, इसे लैमिनेट करके रखेंगे?
नहीं, ये मेरे पास तीन सेट में है, आज उपलब्ध है मेरे पास। और कोई भी जो भगवान राम के जो भक्त होंगे, जो इस चीज़ को अपने पास संग्रह करके रखना चाहेंगे, मैं उनको अवश्य जो है वो मेरे से संपर्क करेंगे तो मैं बिल्कुल अवश्य उनके लिए जो सहयोग बनेगा मैं करूँगा।
तो देखा आपने कि चाहे बात भोपाल की हो या पूरे देश की हो, राममय है पूरा भोपाल और पूरा देश। 22 तारीख को लेके तैयारियां हर जगह पूरी हो चुकी हैं। ऐसे में जिस तरह से 22 तारीख को वहां अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, पूरे देश में दीपोत्सव मनाया जाएगा। पूरा देशवासी 22 तारीख का तहे दिल से इंतजार कर रहे हैं। कैमरामैन विजय के साथ मैं मनीषा त्रिपाठी, लल्लूराम, भोपाल।